छह मुखी रुद्राक्ष, शिव का वह अंश जिसमें शिव पुत्र कार्तिकेय व शुक्र ग्रह की शक्तियां समाई हैं। इसके बारे में पद्म पुराण कहता है, वाग्मी धीरः सभायां च त्रिपवेश्मनि संसदि न च कातरताम इति दैव भंगो भवेद्ध्रुवम। यानी छह मुखी रुद्राक्ष धारण करने वाला कुशल वक्ता बन जाता है, वह किसी भी परिस्थिति में घबराता या डरता नहीं है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Shiv puran में महादेव ने रुद्राक्ष का क्या महत्व, मंत्र, लाभ व धारण विधि बताया है, आधुनिक विज्ञान रुद्राक्ष के बारे में क्या दृष्टिकोण रखता है और अंत में इस वीडियो के टॉपिक यानी छह मुखी रुद्राक्ष के बारे में विस्तार से बताऊंगा यह क्या है और इसे किस तरीके से हम धारण कर इसका पूरा लाभ ले सकें। ओम नमः शिवाय। मैं अंशुमान आपका स्वागत करता हूं। धरती पर शिव के दो जागृत स्वरूप हैं, बारह ज्योतिर्लिंग और एक से इक्कीस मुखी रुद्राक्ष। सभी धर्म ग्रंथों में रुद्राक्ष की चर्चा आती है, जैसे Shiv puran, लिंग पुराण, अग्नि पुराण, वायु पुराण, पद्म पुराण, श्रीमद् भागवत पुराण, श्रीमद् देवी भागवत पुराण, उपनिषद जैसे जाबाल उपनिषद, तंत्र शास्त्र जैसे कात्यायनी तंत्र, मेरु तंत्र आदि में। Shiv puran अध्याय 25 श्लोक दो कहता है, शिव प्रियतमो ज्ञेयो रुद्रादतः परवानः दर्शनात् स्पर्शना जाप्यात सर्व पापहरः स्मृतः। यानी यह परम पावन रुद्राक्ष शिव जी को अत्यंत प्रिय है। इसके दर्शन, स्पर्श और पूजन से सभी पापों का नाश हो जाता है। श्रीमद् देवी भागवत पुराण खंड ग्यारह अध्याय तीन कहता है, रुद्राक्ष धारणात् श्रेष्ठम न किंचिदपि विद्यते। यानी इस विश्व में रुद्राक्ष धारण करने से श्रेष्ठ कोई उपाय नहीं है। इस वीडियो में हम विस्तार से रुद्राक्ष के बारे में चर्चा करेंगे। मैं पहले धर्म ग्रंथों के अनुसार रुद्राक्ष का महत्व, प्रकार, धारण विधि, लाभ व सावधानियां बताऊंगा। फिर जानेंगे आधुनिक विज्ञान ने रिसर्च में रुद्राक्ष में क्या पाया है। उसके बाद इस वीडियो का टॉपिक जिस रुद्राक्ष के बारे में है उस पर मैं विस्तार से चर्चा करूंगा। तो सबसे पहले रुद्राक्ष क्या है, इसका महत्व क्या है। रुद्राक्ष दो शब्दों के मिलने से बना है, रुद्र और अक्ष। रुद्र यानी शिव, अक्ष यानी आंख। तो शिव की आंख से जो आंसू की बूंदें धरती पर गिरी वही रुद्राक्ष बनी।
Shiv puran विद्येश्वर संहिता में शिव जी माता पार्वती से कहते हैं कि हे पार्वती, कई हजार वर्षों तक तपस्या करने के पश्चात जन कल्याण की भावना से मेरी आंखों से आंसू की जो बूंदें धरती पर गिरी, उनसे रुद्राक्ष उत्पन्न हुए। मैंने उन्हें विष्णु भक्तों व चारों वर्णों के लोगों में बांट दिए। वे लाल, काले, पीले रंग के रुद्राक्ष मेरा ही स्वरूप हैं। उनमें संसार व मोक्ष दोनों देने की शक्ति है। जो लोग भी रुद्राक्ष धारण करते हैं उन पर मैं बहुत प्रसन्न होता हूँ। त्रिपुंड, भस्म व रुद्राक्ष धारण करने वाले यमलोक को नहीं जाते, सीधे मेरे शिवलोक को आते हैं। महादेव आगे कहते हैं, रुद्राक्ष पहनने वाले मनुष्य को देखकर शिव, विष्णु, गणेश, सूर्य आदि देवता प्रसन्न होते हैं। भूत, प्रेत, पिशाच व दुश्मन भाग खड़े होते हैं। जो व्यक्ति त्रिपुंड सहित रुद्राक्ष धारण कर महामृत्युंजय मंत्र की साधना करता है, उसके दर्शन से शिव दर्शन का फल मिलता है। मैं स्वयं गुरु कृपा से एक से अठारह मुखी रुद्राक्ष की माला धारण करता हूँ, मृत्युंजय मंत्र की साधना करता हूँ, जो मुझे गुरु जी से मिली। इस पर मैंने एक वीडियो भी बनाया है विस्तार से मृत्युंजय साधना के बारे में, जिसका स्क्रीनशॉट अभी आप देख रहे होंगे। इसी वीडियो की समाप्ति पर मैं इस वीडियो का लिंक दे दूंगा, आप उसे चाहें तो देख सकते हैं। रुद्राक्षों का क्लासिफिकेशन यानी वर्गीकरण किस तरीके से किया गया? Shiv puran में भगवान शिव रुद्राक्ष का वर्गीकरण चार तरह से करते हैं: मुख, रंग, आकार और छिद्र के अनुसार। मुख, प्रकृति में एक से लेकर इक्कीस मुखी तक के रुद्राक्ष देखे जाते हैं। Shiv puran में एक से लेकर चौदह मुखी रुद्राक्ष की चर्चा शिव जी करते हैं। चौदह से ऊपर के मुख के रुद्राक्ष बाकी ग्रंथों में पढ़ने को मिलते हैं। गणेश, गौरी शंकर, गर्भ गौरी, सवार रुद्राक्ष, यह अलग प्रकार के रुद्राक्ष भी देखने को मिलते हैं। इनका प्रयोग अलग-अलग परिस्थितियों में किया जाता है। जैसे गणेश रुद्राक्ष विद्या प्राप्ति के लिए, गौरी शंकर दाम्पत्य सुख के लिए और गर्भ गौरी रुद्राक्ष संतान प्राप्ति के लिए प्रयोग किया जाता है। किसी स्त्री को संतान नहीं हो रही हो, गर्भ गौरी रुद्राक्ष पहनने से संतान बहुत बार होते हुए देखी जाती है। अगला क्लासिफिकेशन रंग के आधार पर। तीन रंग के रुद्राक्ष भगवान शिव कहते हैं, लाल, काले और पीले। समय के साथ पहनने के बाद शरीर पर यह सारे रुद्राक्ष काले पड़ जाते हैं। अगला क्लासिफिकेशन आकार। भगवान शिव कहते हैं सबसे बड़े आकार का यानी आंवले के आकार का रुद्राक्ष अति श्रेष्ठ होता है। उसके बाद बेर के आकार का रुद्राक्ष मध्यम फल देने वाला और सबसे छोटे चने के आकार का रुद्राक्ष अधम माना जाता है। अधम का मतलब यह नहीं कि वह बेकार है, बाकी दो के मुकाबले उसका फल देना का शक्ति उसकी कम हो जाती है। तो हमने इससे यह समझा कि जैसे जैसे रुद्राक्ष का दाना बड़ा होता जाता है उसकी शक्ति बढ़ती जाती है। अब बड़े दाने के रुद्राक्ष नेपाल में मिलते हैं, छोटे दाने के रुद्राक्ष इंडोनेशिया में मिलते हैं। धरती पर बहुत जगह रुद्राक्ष होते हैं, जैसे Nepal, Bharat, Burma, Sri Lanka, Indonesia, Australia, Caribbean islands. इनमें सबसे अधिक बड़े साइज के दाने जो होते हैं वह नेपाल में मिलते हैं। इसीलिए Shiv puran के हिसाब से रुद्राक्ष नेपाल के ही सबसे अधिक शक्तिशाली होते हैं। तो जिन रुद्राक्षों का प्रयोग जपमाला में किया जाता है वो बड़े छोटे होते हैं, जैसे यह, यह इंडोनेशिया का दाना है। जो बड़े दाने होते हैं वह नेपाल से आते हैं। यह चौदह मुखी रुद्राक्ष है, बड़े दाने का नेपाली है। यह छोटे दाने का आठ मुखी रुद्राक्ष है, यह इंडोनेशियन है। तो जप के लिए इंडोनेशियन और पहनने के पॉइंट ऑफ व्यू से नेपाली रुद्राक्ष हम प्रयोग करते हैं। उनमें आध्यात्मिक शक्ति नेपाली में अधिक देखी जाती है। छिद्र यानी होल के आधार पर भी क्लासिफिकेशन है। भगवान शिव कहते हैं प्रकृति द्वारा स्वयं छिद्र किया हुआ रुद्राक्ष सबसे अच्छा होता है और जिसमें मनुष्य स्वयं से छेद करे वह कम फल देने वाला होता है। इस पैरामीटर पे भी हम देखते हैं सिर्फ नेपाल के रुद्राक्ष ऐसे होते हैं जिनमें स्वयं छिद्र होता है, बाकी धरती पर पाए जाने वाले सभी रुद्राक्षों में होल ड्रिल करके करना पड़ता है स्वयं से, इसलिए भी उनका फल कम मिलता है। तो यह चार तरह से क्लासिफिकेशन हुआ रुद्राक्ष का। मंत्र के बारे में जानते हैं। भगवान कहते हैं बिना मंत्र जपे पहना गया रुद्राक्ष फल नहीं देता है, और वह सभी चौदह मुख्य रुद्राक्ष के चौदह अलग-अलग मंत्र देते हैं जो रुद्राक्ष धारण करते समय पढ़ने चाहिए। इसके बाद उपयोग, हर रुद्राक्ष का अलग ग्रह व अलग उपयोग होता है, प्लैनेट एंड पर्पस। जैसे दो मुखी रुद्राक्ष के स्वामी ग्रह चंद्रमा होते हैं और यह धन व परिवार का सुख देता है। तो अगर कुंडली में चंद्रमा अच्छा नहीं हो तो आपको दो मुखी रुद्राक्ष पहनना चाहिए। या मान लीजिए आपकी कुंडली में या हस्तरेखा में चंद्रमा अच्छा भी है और आपको धन व परिवार का सुख चाहिए तो भी आप पहन सकते हैं। तो अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से पहनिए। हर रुद्राक्ष के अलग स्वामी, देवता व ग्रह होते हैं। ग्रह तो नौ हैं पर रुद्राक्ष इक्कीस, तो हर ग्रह के दो या उससे अधिक रुद्राक्ष होते हैं। जन्म कुंडली में ग्रह की स्थिति, शक्ति और आवश्यकता के अनुसार हम रुद्राक्ष चुनते हैं। जैसे शनि के तीन रुद्राक्ष हैं, सात, चौदह और सत्रह मुखी रुद्राक्ष। मुख के हिसाब से शक्ति बढ़ती जाती है, तो जो शक्ति सत्रह मुखी रुद्राक्ष में है शनि की, वह सात मुखी रुद्राक्ष में नहीं है। आप इसे ऐसे समझ सकते हैं। देखिए अभी आप स्क्रीन पर जो देख रहे हैं यह सात मुखी रुद्राक्ष का क्रॉस सेक्शन है, यानी अगर हम सात मुखी रुद्राक्ष को बीच से काटें तो वह अंदर से ऐसा दिखेगा। रुद्राक्ष में बीज होते हैं, जितने बीज यानी कंपार्टमेंट्स उतने मुख का रुद्राक्ष ऊपर होगा अभी। तो यह सात मुखी रुद्राक्ष, इसमें सात बीज हैं, बीजों में ही रुद्राक्ष की शक्ति होती है। तो सात मुखी रुद्राक्ष में सात बीज होंगे, सत्रह मुखी रुद्राक्ष में सत्रह बीज होंगे।
तो आप देखिए ज़्यादा बीज ज़्यादा शक्ति। आप इसे ऐसे भी समझ सकते हैं, एक बैटरी है, उसमें अंदर तीन सेल्स हैं तो उसकी शक्ति कम होगी, कंपार्टमेंट्स कम है और तेरह सेल्स हैं तो वह बैटरी अधिक लाइट देगी, अधिक शक्ति वाली होगी। तो यही एनालॉजी आप यूज़ कर सकते हैं। इसे हम ऐसे भी समझ सकते हैं कि जो तीन से लेकर दस मुखी तक रुद्राक्ष होते हैं वह लोअर मुखी माने जाते हैं, वह जनरल पर्पस रुद्राक्ष होते हैं। ग्यारह से लेकर इक्कीस मुखी तक हायर मुखी रुद्राक्ष होते हैं, वह स्पेसिफिक पर्पस के लिए यूज़ किए जाते हैं। जैसे अगर किसी को खांसी हो तो साधारण खांसी की दवा से उसका काम हो जाएगा, इलाज हो जाएगा, लेकिन अगर किसी को टीबी हो तो विशेष दवा देनी पड़ेगी। यही अंतर है नीचे के लोअर मुखी रुद्राक्ष में और अपर मुखी रुद्राक्ष की शक्ति में। इसी कारण सात मुखी रुद्राक्ष में वह शक्ति नहीं हो सकती जो सत्रह मुखी रुद्राक्ष में है। इसका मतलब यह नहीं कि सात मुखी रुद्राक्ष कम शक्तिशाली है, बहुत है, उसका अपना काम है, लेकिन जब शनि की साढ़े साती या शनि बहुत ही ज़्यादा पीड़ित करे तो सात मुखी नहीं चौदह या सत्रह पहनना पड़ता है। जैसे कुंडली में शनि नीच हो तो चौदह या सत्रह पहनना चाहिए। इसके लिए हम यह समझेंगे कि जन्म कुंडली के हिसाब से आपको यह चुनना पड़ेगा कि किस राशि, किस ग्रह, कौन सी बीमारी में कौन सा रुद्राक्ष पहनना चाहिए। इस पर मैंने एक वीडियो बनाया है रुद्राक्ष पर, अभी आप स्क्रीनशॉट देख रहे होंगे, मेरे चैनल पर जाकर आप इसे देख सकते हैं। एक और वजह से रुद्राक्षों की शक्ति बढ़ जाती है। देखिए, धरती पूरी गोल नहीं है, ध्रुवों पर यानी पोल्स पर चपटी है। धरती गोल है, रुद्राक्ष भी गोल है। इसमें भी दो पोल्स हैं, नॉर्थ पोल और साउथ पोल। तो तेजी से घूमने के कारण जो सेंट्रीपिटल फोर्स है उसके कारण धरती पोल्स पर चपटी हो जाती है। जो हायर मुख्य रुद्राक्ष है उनमें तेज गति से घूमने की क्षमता होती है। एक एग्जाम्पल से आपको समझाता हूँ। देखिए, मेरे यह दो रुद्राक्ष हैं, यह पांच मुखी रुद्राक्ष है, देखिए आप पूरा गोल है। यह अट्ठारह मुखी रुद्राक्ष है, यह चपटा है, आपको दिख रहा होगा इसका शेप, यानी ऐसा फ्लैट जैसा जा रहा है, पूरी तरह से गोल नहीं है। तो पांच मुखी में वह शक्ति नहीं हो सकती है जो अट्ठारह मुखी में है। इसलिए हम कहते हैं अट्ठारह मुखी रुद्राक्ष भूमि देवी का है, गायत्री का रुद्राक्ष है, बड़ी शक्तियां हैं। तो आप ऐसे समझ सकते हैं शक्तियां बढ़ती जाती हैं जब रुद्राक्ष के मुख बढ़ते जाते हैं। अब वैज्ञानिक दृष्टिकोण जरा हम समझेंगे कि विज्ञान क्या कहता है रुद्राक्ष के बारे में। देखिए, विज्ञान कहता है धरती गोल है, रुद्राक्ष भी धरती की तरह गोल है। मैंने बताया था दो पोल्स होते हैं, रुद्राक्ष में भी धारियां होती हैं जिन्हें हम मुख कहते हैं। धरती पर भी लॉन्गिट्यूडनल लाइंस होती हैं जो हम इमेजिनरी लाइंस की चर्चा करते हैं, लैटरल और लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस की बात करते हैं। तो धरती की तरह रुद्राक्ष में भी फ्रीक्वेंसी होती है और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक प्रॉपर्टीज होती हैं। इसकी वजह से वातावरण से हमारे शरीर पर जो चार्ज इकट्ठा होता है रुद्राक्ष उसे बैलेंस करता रहता है। अगर मेडिकल साइंस की बात करें तो इसका बोटेनिकल नेम एलियोकार्पस ग्रेनिटस है।
विज्ञान कहता है रुद्राक्ष के अंदर बहुत सारे मेटल्स और फाइन मिनरल्स ट्रेस क्वांटिटी में है, सूक्ष्म मात्रा में है, जिनसे पहनने से हमारे शरीर में उनका एब्जॉर्प्शन होता है और वह अच्छा प्रभाव दिखाते हैं। विज्ञान यह भी कहता है कि इन मेटल्स मिनरल्स की वजह से रुद्राक्ष में स्टेरॉल और पॉलीफेनोलिक कंपाउंड्स पाए जाते हैं, जो हमारे शरीर में रेगुलेट करते हैं blood pressure, asthma, hypertension, heart को और किडनी, लीवर, 50 तरह की समस्याएँ कंट्रोल करते हैं। तो बीमारियों से छुटकारा दिलाने में रुद्राक्ष का बहुत बड़ा रोल है। बहुत लोग पहनकर लाभ लेते हुए देखे गए हैं। भगवान शिव कहते हैं रुद्राक्ष में मेरी शक्ति है, यह संसार व मोक्ष दोनों दे सकता है। बहुत सारी सिद्धियाँ देने की इसमें क्षमता है। आठ जो सिद्धियाँ हैं, अणिमा, महिमा, लघिमा, गरिमा, प्राप्ति, प्राकम्य, ईशित्व और वशित्व, तथा जो नौ निधियाँ हैं यानी पद्मम, महापद्मम, शंखम, मकरम, कच्छपम, मुकुंदम, कुंदम, नीलम और वरम, यह आठ सिद्धियाँ, नौ निधियाँ देने की क्षमता रुद्राक्ष में होती है। आठ सिद्धियाँ देवताओं के पास होती हैं, नौ निधियाँ कुबेर के पास होती हैं। यह सभी शिव को प्रणाम करते हैं। इसी कारण हनुमान चालीसा में कहा, अष्ट सिद्धि नौ निधि के दाता। अब हम छह मुखी रुद्राक्ष के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। उसके पहले आपसे एक विनम्र निवेदन, अभी तक अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है तो कृपया इसे लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्रिप्शन बटन के साथ लगी घंटी को ज़रूर दबा दीजिए। छह मुखी रुद्राक्ष के स्वामी देवता शिवपुत्र स्कंद कार्तिकेय हैं। इसके स्वामी ग्रह शुक्र हैं। स्कंद को छह मुखी भी कहा जाता है, षडानन, और यह भी छह मुख रुद्राक्ष है। इससे उनसे संबंध रखता है यह। स्कंद के जो छह मुख हैं वह पाँच प्रकृति तत्वों यानी भूमि, जल, अग्नि, वायु और आकाश को दिखाते हैं, और छठा मुख जो होता है वह उस आत्मशक्ति को दिखाता है जो इन पाँच तत्वों में प्राण डालती है। तो स्वामी स्कंद प्राण के प्रतीक माने जाते हैं। शुक्र की वजह से ही प्रकृति आगे बढ़ती है। स्कंद का जन्म ही जीवों की सुरक्षा के लिए हुआ था ताकि वह सृष्टि में विस्तार पा रहे आसुरी तत्वों को समाप्त कर जीवों को अभयदान दे सकें। हर रुद्राक्ष के तीन स्तर पर लाभ होते हैं, सांसारिक, शारीरिक और आध्यात्मिक। सांसारिक स्तर पर अगर हम देखें तो यह रुद्राक्ष सुरक्षा देता है, हमें निडरता देता है, तेज देता है, वीर्य व यौवन शक्ति देता है। इसका स्वामी ग्रह शुक्र है जो आकर्षण का ग्रह है, इसलिए इसे पहनने से शरीर में आकर्षण बढ़ता है, तेज बढ़ता है। साथ साथ ही शुक्र को व्यापार पर अधिकार दिया गया, तो उससे जुड़े हुए काम करने वालों के लिए यह रुद्राक्ष बहुत अच्छा है, जैसे फूड, फैशन, ट्रैवल, मीडिया और आर्ट, इन लोगों के लिए बहुत अच्छा है। विद्या के लिए भी बहुत अच्छा होता है, क्योंकि अगर आप चार, पाँच और छह मुखी रुद्राक्ष का एक बंध बनाकर यानी एक माला में इन तीन रुद्राक्ष के एक एक दाने डालकर पहनेंगे तो यह विद्या बंध, सरस्वती बंध या गणेश बंध कहा जाता है। यह स्मरण शक्ति और धारणा शक्ति बढ़ाता है, बूस्ट्स मेमोरी एंड कॉन्फिडेंस। तो जो बच्चे पढ़ाई में थोड़े कमज़ोर हैं, कंसंट्रेशन की प्रॉब्लम, उन्हें यह पहनाइए, बहुत अच्छे रिजल्ट देखेंगे। तो जो लोग भी एजुकेशन सेक्टर में काम करते हैं उनके लिए भी अच्छा रहेगा। अगर हम शारीरिक स्तर पर बात करें तो शुक्र शरीर में ग्रंथियों यानी ग्लैंड्स पर अधिकार रखता है। तो पुरुषों में प्रोस्टेट और स्त्रियों में गायनोलॉजिकल इश्यूज जो होते हैं उनको यह रुद्राक्ष क्लियर करता है। साथ ही साथ thyroid, kidney, eyes, urinary issues, reproductive issues, semen के इश्यूज और साथ साथ डायबिटीज़ को भी कंट्रोल करने के लिए यह रुद्राक्ष हम देते हैं और बहुत अच्छे रिजल्ट मिलते हुए देखे गए हैं। आध्यात्मिक स्तर पर हम देखें तो यह रुद्राक्ष स्वाधिष्ठान चक्र को कुंडलिनी में कंट्रोल करता है। स्वाधिष्ठान जल का तत्व है और शुक्र भी जल तत्व का ग्रह माना जाता है, इसलिए जल की जो व्यवस्था शरीर में हमारे है उसे यह यूनिफॉर्म बनाता है। तो जल से संबंधित जो परेशानियां हैं, रोग हैं, वह दूर होते हैं। जल स्थिर होगा हमारे शरीर का तो मन शांत होगा। इसलिए शुक्र और चंद्रमा दोनों जल तत्व के ग्रह हैं, दोनों हमारे मन और हमारे इमोशंस पर अधिकार रखते हैं। आपकी जन्म कुंडली में अगर शुक्र नीच राशि में है, बुरे घरों में बैठा है या अच्छे घरों का मालिक होकर बुरे घरों में बैठा है, बुरे घरों का मालिक होकर अच्छे घर में बैठा है, तो आप यह रुद्राक्ष पहनेंगे, काफ़ी लाभ होगा। अगर आपकी हस्तरेखा में शुक्र का पर्वत जो यहाँ होता है दबा हुआ, यानी यहाँ पर फ्लैश नहीं है, मांस बहुत कम है, उठा हुआ नहीं है, तो हम कहते हैं शुक्र खराब है। या यहाँ पर बहुत सारी रेखाएं एक दूसरे को काट रही हैं तब भी शुक्र के बुरे होने की निशानी होती है। उस स्थिति में इच्छामुखी रुद्राक्ष पहनने से भाग्य में मदद मिलती है, शुक्र अच्छा होता है। शुक्र बुरा होता है तो क्या समस्याएं देता है, इस पर मैंने एक वीडियो बनाया है, अभी आप स्क्रीनशॉट देख रहे होंगे। इसका लिंक मैं इस वीडियो की समाप्ति पर दे दूंगा। जब यह वीडियो समाप्त होगा आपको स्क्रीन पर दिख जाएगा, आप चाहें तो उसे देख सकते हैं। इसके साथ साथ ही अगर हम देखें तो इस रुद्राक्ष का जो हायर मुखी है वह तेरह मुखी रुद्राक्ष है, यानी शुक्र के दो रुद्राक्ष होते हैं, छह मुखी और तेरह मुखी। अगर आप एक छह मुखी पहनेंगे तो उतना लाभ नहीं होगा जितना छह और तेरह मिलाकर पहने, या अगर तेरह नहीं मिल सकता है आपको तो छह को दस या ग्यारह के साथ मिलाकर पहनने से उसका फायदा कई गुना बढ़ जाता है। Shiv puran में भगवान कहते हैं कि किसी भी रुद्राक्ष को धारण करने से पहले उसका मंत्र जरूर जपना चाहिए, नहीं तो उसका फल नहीं मिलता है। इस रुद्राक्ष का धारण मंत्र है ओम ह्रीम हुम। तो यह रुद्राक्ष आप लोगों को सफलता दे, यौवन दे, सुख दे, धन दे, व्यवसाय में तरक्की दे, ऐसी मेरी कामना है। अभी तक आपने अगर मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, आप इसे भी कर सकते हैं। सबको ईश्वर कल्याण करें, सबको अच्छी बुद्धि दें, ऐसी प्रार्थना है। हरिओम।